नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel सन एकेडमी में हार्दिक स्वागत है। हम लोग भारत भूगोल से संबंधित MCQ कर रहे हैं और आज का टॉपिक है इस वीडियो का भारत के पर्वत एवं पठार। भारत के पर्वत एवं पठार से संबंधित MCQ आज करेंगे हम लोग, जो पीएससी और व्यापम में पूछे गए हैं। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। सियाचिन क्या है? ऑप्शन ए हिमनद रक्षा क्षेत्र, झरना गोदावरी, या फिर सी ज्वालामुखी बैरन, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ए नंबर, हिमनद रक्षा क्षेत्र है सियाचिन। चलिए इसके बारे में डिटेल देखते हैं। सियाचिन ग्लेशियर काराकोरम श्रेणी लद्दाख में स्थित है, का सबसे बड़ा ग्लेशियर व सबसे ऊंचाई पर स्थित रक्षा क्षेत्र है। तो यहाँ हम लोगों ने देख लिया दोस्तों कि जो सियाचिन है रक्षा क्षेत्र भी है और क्या है, यह हिमनद है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन सा पठार आज गोंडवाना के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए है तिब्बत का पठार, भारत का प्रायद्वीपीय पठार, दक्कनी पठार, अरबी पठार, या इनमें से कोई नहीं। तो चलिए इसके सही आंसर जानते हैं। बी नंबर, भारत का प्रायद्वीपीय पठार। गोंडवाना क्या है? भारत का प्रायद्वीपीय पठार है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जिसका डिटेल में जानना होगा दोस्तों मैं उसको बताऊंगा। तेलंगाना के पठार में शामिल है। यहाँ देखते हैं ए नंबर आर्कियन और विंध्य रचनाएं, बी है गोंडवाना और क्रिटेशियस रचनाएं, सी है धारवाड़ और कड़प्पा रचनाएं, डी है गोंडवाना और आर्कियन रचनाएं, और ई है आर्कियन और धारवाड़ रचनाएं। तो इसका सही आंसर है ई नंबर, आर्कियन और धारवाड़ रचनाएं है। तेलंगाना के पठार में शामिल है आर्कियन और धारवाड़ रचनाएं। धारवाड़ रचनाएं में क्या होता है दोस्तों, इसमें खनिज तत्वों की अधिकता होती है और आर्कियन यह क्या है, भारत का सबसे प्राचीनतम भूभाग है, इसी से बना हुआ है आर्कियन शैल तंत्र से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा युग्म सुमेल नहीं है? तो इसमें देखते हैं पहला नंबर पे है कर्नाटक इलायची पहाड़ी, या बी नंबर है उड़ीसा मलसगिरी पहाड़ी, सी नंबर है तमिलनाडु जवाली पहाड़ी, डी नंबर है आंध्र प्रदेश नल्ला मल्ला पहाड़ी। तो इसका सही आंसर देखते हैं दोस्तों, तो जो कर्नाटक है वह इलायची पहाड़ी यह सुमेलित नहीं है, क्योंकि इलायची पहाड़ी है यह केरल में स्थित है। चलिए इसके बारे में डिटेल में देख लेते हैं।
इलायची पहाड़ी का विस्तार केरल के दक्षिण पूर्व व तमिलनाडु के दक्षिण पश्चिम में स्थित है। तो यहाँ पे हम लोग को पता चल जाता है दोस्तों कि जो इलायची पहाड़ी है वह केरल राज्य में स्थित है, केरल के यह दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में और तमिलनाडु के दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र में स्थित है। मतलब जो केरल है और तमिलनाडु है, इन दोनों के बीच में क्या है, इलायची पहाड़ी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सी श्रृंखला कश्मीर घाटी को सिंधु घाटी से अलग करती है? धौलाधार, ग्रेट हिमालय, पीर पंजाल या फिर शिवालिक। तो इसमें सही आंसर है B number, great Himalaya. Great Himalaya यह श्रृंखला कश्मीर घाटी को सिंधु घाटी से अलग करता है, ग्रेट हिमालय। चलिए इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं। वृहद हिमालय और पीर पंजाल के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है तथा कश्मीर घाटी और सिंधु घाटी को पीर पंजाल श्रेणी पृथक करती है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखते हैं जास्कर श्रेणी स्थित है। जास्कर श्रेणी किस कहाँ पे स्थित है इसको बताना है। ऑप्शन ए है जम्मू कश्मीर, बी है उत्तरांचल, सी है असम या फिर अरुणाचल प्रदेश या फिर मेघालय। तो इसका सही आंसर है दोस्तों ए नंबर, जम्मू कश्मीर में है। जास्कर श्रेणी जम्मू कश्मीर में स्थित है। जास्कर श्रेणी कहाँ है? जम्मू। इसमें हम लोग देखते हैं जम्मू कश्मीर में स्थित पर्वत श्रेणी में काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है महादेव पहाड़ियाँ भाग है। महादेव पहाड़ियाँ किसका भाग है? तो यह सतपुड़ा का भाग। चलिए इसके बारे में डिटेल में देखते हैं। अरावली पर्वत श्रृंखला भारत में प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है, जिसका निर्माण 570 मिलियन वर्ष पूर्व प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ था। इसकी सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर 1722 मीटर है, जिसका विस्तार गुजरात के पालनपुर से दिल्ली तक 800 किलोमीटर लंबाई में है। उदयपुर के उत्तर पश्चिम में गर्जा पहाड़ी स्थित है, जो अरावली पर्वत का भाग है।
तो यहाँ पे हम लोगों को पता चलता है दोस्तों कि जो अरावली पर्वत है यह गुजरात के पालमपुर से गुजरात के पालमपुर से लेकर दिल्ली तक यह इसकी लंबाई 800 किलोमीटर है। उदयपुर के उत्तर पश्चिम में गर्जाहाट सॉरी गर्जा पहाड़ी स्थित है जो अरावली पर्वत का भाग है। तो अरावली पर्वत के बारे में इतना पता चल गया दोस्तों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है बताना है। तो इसमें देखते हैं ऑप्शन में है अचलगढ़, बैरठ, तारागढ़, गुरु शिखर, जारंगा। तो इसमें सही आंसर है डी नंबर, गुरु शिखर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में सबसे पुरानी श्रृंखला निम्नलिखित में कौन सा है? तो अभी हम लोगों ने आठवां नंबर के क्वेश्चन में देखा था कि सबसे पुरा प्राचीनतम श्रेणी कौन सी है, अरावली श्रेणी है। तो ई नंबर इसका सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें भारत में विद्यमान सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? हिमालय, विंध्याचल, सतपुड़ा या फिर अरावली। इसी को बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि हर बार इसी में से क्वेश्चन आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उदयपुर के उत्तर पश्चिम में अरावली किस रूप में जाना जाता है? तो यहाँ पे बताना है शूद्र पहाड़ी, गर्जा पहाड़ी, शेषा पहाड़ी, रत्ना पहाड़ी या फिर मालाबार पहाड़ी। तो अभी हम लोगों ने जो डिटेल देखे थे अरावली पर्वत वाला में, तो उसमें बी नंबर गर्जा पहाड़ी देखे थे कि इसको बोला जाता है उदयपुर के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित चलिए नेक्स्ट देखते हैं। निम्नांकित में से दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ऑप्शन ए है मकुर्ती, डोडाबेटा, महाबलेश्वर, कुद्रेमुख, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है दोस्तों बी नंबर दोदाबेटा। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दोदाबेटा है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसके बारे में थोड़ा डिटेल देख लेते हैं। विकल्प के आधार पर डोडाबेटा होगा, किंतु दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अन्नामलई है। तो यहाँ पे इसकी मीटर में ऊंचाई देखते हैं तो अन्नामलई की ऊंचाई है छब्बीस पंचानवे मीटर है और दोदाबेटा का है छब्बीस सैंतीस मीटर। तो सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ये दक्षिण भारत की अन्नामलई है, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है अन्नामलई नहीं दिया है, तो जिसके कारण इसका आंसर दोदाबेटा होगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा पठार लावा द्वारा निर्मित है? दक्कन का पठार, छोटा नागपुर का पठार, बुंदेलखंड का पठार, बघेलखंड का पठार। तो इसका सही आंसर है ए नंबर, दक्कन का पठार। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा पठार लावा द्वारा निर्मित है? तो ए नंबर दक्कन का पठार। इसके बारे में डिटेल देखते हैं। दक्कन के पठार का निर्माण क्रेटेशियस युग के दौरान अत्यधिक ज्वालामुखी उद्गार से 146 मिलियन वर्ष पूर्व है। इसका निर्माण 146 मिलियन वर्ष पूर्व हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में नवीनतम पर्वत श्रेणी कौन सी है? ऑप्शन ए अरावली। अरावली के बारे में हम लोग अभी देखे हैं कि यह सबसे प्राचीनतम है, तो नवीनतम तो नहीं हो सकता। बी नंबर देखते हैं विंध्याचल श्रेणी, सी है हिमा हिमालय और डी है सतपुड़ा श्रेणी और ई है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है सी नंबर हिमालय। हिमालय सबसे नवीनतम है, क्योंकि आप लोगों को पढ़े भी होंगे कि जो हिमालय है उसकी जो ऊंचाई है वह आज भी बढ़ी बढ़ते ही जा रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गर्ज गर्जहाट पहाड़ियों को निम्नलिखित के रूप में भी जाना जाता है। उड़ीसा का पर्वतीय क्षेत्र, मध्य पर्वतीय क्षेत्र, मेघालय की पहाड़ियाँ, डी नंबर राजघाट की पहाड़ियाँ या ई नंबर है केरल का पर्वतीय क्षेत्र। तो इसका सही आंसर है ए नंबर, गर्जहाट पहाड़ियों को केरल का पर्वतीय क्षेत्र के रूप में भी जाना जाता है। तो गर्जहाट पहाड़ियाँ कहाँ है, किस राज्य में स्थित है? तो यह केरल राज्य में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पश्चिम से पूर्व की तरफ मालवा पठार पूर्व में अरावली श्रेणी से खालिस्तान तक फैली हुई है। ऑप्शन ए है विंध्य श्रेणी, बी है छोटा नागपुर का पठार, सी है बुंदेलखंड का पठार, डी है मेघालय का पठार और ई है महाराष्ट्र पठार। तो यहाँ पे इसका सही आंसर देखते हैं बी नंबर छोटा नागपुर का पठार। तो यहाँ देखते हैं दोस्तों हम लोग, पश्चिम से पूर्व की तरफ मालवा पठार पूर्व में अरावली श्रेणी से कहाँ तक फैला हुआ है? छोटा नागपुर तक फैला हुआ है, छोटा नागपुर के पठार तक फैला हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
उससे पहले थोड़ा सा इसके डिटेल देख लेते हैं। मालवा का पठार एक दशमलव पाँच लाख वर्ग किलोमीटर में फैला है, जिसका अधिकतम भाग मध्य प्रदेश में है। इसकी उत्तरी सीमा अरावली पर्वत श्रृंखला, दक्षिण सीमा विंध्य श्रेणी तथा पूर्वी सीमा बुंदेलखंड के पठार तक विस्तृत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर भारत को दक्षिणी भूभाग से अलग करने वाली पर्वत श्रृंखला है। ऑप्शन में है विंध्य श्रेणी, सतपुड़ा श्रेणी, मैकल श्रेणी, अजंता श्रेणी या फिर बालाघाट श्रेणी। तो इसका सही आंसर है दोस्तों ए नंबर, विंध्य श्रेणी। विंध्य श्रेणी के बारे में थोड़ा इसके डिटेल, हाँ, विंध्य श्रेणी पर्वत श्रेणी का विस्तार गुजरात के जोबत से पूर्व में बिहार के सासाराम तक दस पचास किलोमीटर तक है। यह पर्वत श्रेणी उत्तर भारत को दक्षिण भूभाग से अलग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चेरापूंजी निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर स्थित है? तो चेरापूंजी किस पहाड़ी में स्थित है? बी नंबर है खासी पहाड़ी में स्थित है। इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं। चेरापूंजी खासी पहाड़ी पर मेघालय में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सतपुड़ा तथा विंध्य के मध्य कौन सी नदी बहती है? तो इसका ऑप्शन है ए नंबर गोदावरी, बी है गंडक, सी है नर्मदा और डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है दोस्तों सी नंबर नर्मदा। चलिए इसके बारे में डिटेल देखते हैं। सतपुड़ा तथा विंध्य के मध्य स्थित भ्रंश घाटी से नर्मदा नदी तथा सतपुड़ा और अजंता की पहाड़ी स्थित भ्रंश घाटी से ताप्ती नदी बहती है। तो यहाँ पे हम लोग को एक क्वेश्चन में और पता चल जाता है दोस्तों कि जो सतपुड़ा तथा विंध्य के मध्य स्थित भ्रंश घाटी से नर्मदा नदी तथा सतपुड़ा और अजंता की पहाड़ी स्थित भ्रंश घाटी से ताप्ती नदी बहती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नर्मदा और ताप्ती नदियों के मध्य कौन सी पर्वतमाला अवस्थित है? तो यहाँ देखते हैं ऑप्शन में है सतपुड़ा, बी है विंध्य, सी है सह्याद्री पर्वत या फिर राजमहल। तो इसका सही आंसर है ए नंबर सतपुड़ा। नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य में कौन सा पर्वत श्रृंखला है? सतपुड़ा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के पश्चिम तटीय मैदान की खास विशेषता क्या है? चौड़े महाद्वीपीय शेल्फ, मड फ्लैट्स और प्रवाल भित्तियाँ। बी है डेल्टा, संकीर्ण महाद्वीपीय शेल्फ मैंग्रोव। सी नंबर देखते हैं अप्रवाही पानी, बैकवाटर, संकीर्ण महाद्वीपीय शेल्फ और प्रवाल भित्तियाँ। और डी नंबर देखते हैं उथले महाद्वीपीय शेल्फ, मड फ्लैट्स और प्रवाल भित्तियाँ। तो इसका सही आंसर है दोस्तों ए नंबर, चौड़े महाद्वीपीय शेल्फ, मड फ्लैट्स और प्रवाल भित्तियाँ भारत के पश्चिम तटीय मैदान की खास विशेषता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गारो खासी और जयंतिया पर्वत किस राज्य में स्थित है? ये देखिए ये रिपीटेड क्वेश्चन है, तो कहाँ है यह? मेघालय में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मेघालय पठार भारतीय प्रायद्वीप में, भारतीय प्रायद्वीप से अलग है। मेघालय पठार भारतीय प्रायद्वीप से अलग है, कैसे, इसको बताना है। तो ऑप्शन में फर्स्ट है ए नंबर है छोटा नागपुर का पठार, बी है गोंडवाना बेसिन द्वारा, सी है बेतवा नदी द्वारा और डी है मालदा दर्रा द्वारा और ई है मालवा का पठार द्वारा। तो इसका सही आंसर है डी नंबर, मालदा दर्रा द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की सबसे ऊंची चोटी किस राज्य में स्थित है? भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू गाडविन है, यह किस राज्य में स्थित है? तो बताना है इसका सही आंसर सिक्किम, पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड या डी नंबर जम्मू कश्मीर में। तो इसका सही आंसर है डी नंबर जम्मू कश्मीर में स्थित है। भारत में निम्नलिखित पर्वत में से किसके नाम का वस्तुतः अर्थ वरदान देने वाली देवी का नाम होता है? तो ऑप्शन में है नंदा देवी, बी है कामेट, सी है तोदा बेटा या डी है कंचनजंगा। तो इसका सही आंसर है दोस्तों ए नंबर नंदा देवी। नंदा देवी का अर्थ होता है वरदान देने वाली देवी। नंदा देवी चोटी को वरदान देने वाली देवी के नाम से जाना जाता है। और नंदा देवी कहाँ है? यह उत्तराखंड में है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नंदा देवी शिखर किस राज्य में स्थित है, जो अभी मैंने बताया, तो यह कहाँ है? उत्तराखंड में स्थित है, ए नंबर। काराकोरम क्या है? काराकोरम क्या है बताना है। पर्वत है, मैदान है या फिर स्थान है? तो काराकोरम क्या है? एक पर्वत है और काराकोरम दर्रा भी स्थित है अपने भारत में। दर्रा भी है और प्लस पर्वत भी है। ठीक है दोस्तों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के कंचनजंगा पर्वत शिखर की ऊंचाई कितनी है? तो इसका ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे और इसका सही आंसर है बी नंबर पचासी छियासी मीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फूलों की घाटी के नाम से मशहूर कास घाटी कहाँ स्थित है? सतारा महाराष्ट्र, पहलगाम कश्मीर, तेजपुर असम, दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल, तो या फिर ई नंबर शिमला हिमाचल प्रदेश। तो इसका सही आंसर यहाँ पे लिया है दोस्तों सीजीपीएससी सतारा महाराष्ट्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पर्वत श्रृंखला उत्तरी मैदानों को प्रायद्वीपीय क्षेत्र से अलग करती है, कौन सी करती है इसको बताना है। विंध्य, सतपुड़ा, सह्याद्री पर्वत या फिर बालाघाट, अरावली। तो इसका सही आंसर है ए नंबर, विंध्य पर्वत श्रृंखला उत्तरी मैदान को प्रायद्वीपीय क्षेत्र से अलग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का उच्चतम पठार कौन सा है? लद्दाख का पठार, मेघालय पठार, मालवा पठार, बघेलखंड पठार या फिर नागपुर का पठार। तो इसका सही आंसर है दोस्तों ए नंबर, लद्दाख का पठार। लद्दाख का पठार भारत का उच्चतम पठार है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। इससे मेरे को वीडियो बनाने में मोटिवेशन बना रहता है। तो दोस्तों thank you so much video देखने के लिए।